Hello students, welcome to Magnet Brains. यहाँ पर आ गए हम अपना फोर्टीन्थ चैप्टर लेकर। बसंत बुक का फोर्टीन चैप्टर है akbari lota। बड़ा मजेदार चैप्टर है, किस तरह एक अंग्रेज को एक पंडित ने उल्लू बनाया और एक टूटा फूटा जो लोटा है उसको जो है खूब महंगे दामों में बेच दिया। तो यहाँ पंडित जी की अकलमंदी की भाई हम दाद देंगे कि ऐसे बेकार से लोटे को बेच दिया और अंग्रेज ने उसको सही मानकर खरीद भी लिया। तो ये चैप्टर जो मजेदार चैप्टर हमारे सामने आया है, ये लेख जो कहानी हमारे सामने आई है, ये ये कहानी लिखी है अन्नपूर्णानंद वर्मा जी ने। पढ़िए, मजा लीजिए और हम इसको आपको साथ साथ समझाते हुए चलते हैं कि इस पाठ के अंदर है क्या। तो क्या है, akbari lota नामक इस कहानी में काल्पनिकता का सहारा लेते हुए कहानीकार ने लाला झाऊलाल की समस्या का हल अत्यंत रोचक ढंग से किया। तो क्या है, यहाँ पर जो हमारे लेखक हैं अन्नपूर्णानंद वर्मा जी, उन्होंने यहाँ पर जो कहानी क्रिएट करी है ये काल्पनिक है, पूरी तरीके से काल्पनिक है, इसका सच्चाई से कोई भी सरोकार नहीं है। तो यहाँ पर जो है लेखक ने झाऊ लाला झाऊ ला, लाल जी की जो परेशानी थी उसको कितने बढ़िया तरीके से हल किया है ये देखते हैं। क्या था, उसने अपने मित्र और एक अंग्रेज पात्र के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया है कि दूसरे को नीचा दिखाने के लिए व्यक्ति कुछ भी कर सकता है। तो यहाँ पर जो हम कहानी पढ़ेंगे, जो पात्र के सहारे लिए गए हैं, झाऊलाल जी ने अपने मित्र यानी पंडित जी का सहारा लिया और साथ में एक अंग्रेज पात्र था, और किस तरीके से दूसरे को नीचा दिखाया। नीचा दिखाने का मतलब अंग, जो अपनी बात मानी गई थी उसको किस तरीके से पूर्ण किया। लाला झाऊलाल का बेढंगा लोटा किस तरह से ऐतिहासिक लोटा बनकर अंग्रेज के संग्रहालय का अंग बन जाता है। तो यहाँ बेकार बेढबा सा जो एक लोटा होता है झाऊलाल जी का, वो किस तरीके से बहुत ही कीमती बनके अंग्रेज के संग्रहालय में जाके टिक जाता है। इसका वर्णन मन को गुदगुदाता है। लाला झाऊलाल, अब कहानी शुरू हो रही है। लाला झाऊलाल काशी के अमीर आदमी थे, मतलब अच्छे व्यक्ति थे। ठठेरी बाजार में बने उनके मकान से एक सौ रुपए किराया आ जाता था। पति पत्नी दो ही सदस्य घर में थे। जीवन सुख से बीत रहा था कि लाला झाऊलाल की पत्नी ने एक दिन उनसे अचानक ढाई सौ रुपए की मांग कर दी। ढाई सौ रुपए एक साथ, यह सुनकर लाला जी परेशान हो चुके। तो अब क्या था, लाला झाऊलाल जी जो है वो काशी के रहने वाले थे। कहाँ के थे? काशी के रहने वाले। काशी मतलब प्रेजेंट टाइम में बनारस का, यानी वाराणसी का। तो वाराणसी के रहने वाले थे वो। जब उस समय थे तब वहां पे काशी नाम से था।
ठठेरी बाजार में उनका एक मकान था, तो वहां से किराए स्वरूप में इनको एक सौ रुपए मिल जाता था। इनका जीवन अच्छे से व्यतीत हो रहा था। एक दिन इनकी बीबी ने क्या बोला कि मुझे जो है ढाई सौ रुपए चाहिए। अब ढाई सौ रुपए का नाम एक साथ सुन के लाला झाऊलाल जो है वो एकदम विचलित हो गए। इतना सारा पैसा मैं कहाँ से लाऊं? भाई बड़े परेशान हो गए। भाई बीबी ने रख बोल दिया कि मुझे तो ढाई सौ रुपए एक साथ चाहिए। तो ये सुनकर लाला जी बहुत ज्यादा परेशान हो गए। इतने रुपयों का अचानक प्रबंध करना उनके बस में नहीं था। अब इतने सारे पैसे एक साथ, ढाई सौ रुपए अभी को तो हम बोलेंगे बहुत कम है, लेकिन उस समय बहुत ज्यादा होते थे, तो वो पैसे का इंतजाम करना उनके लिए बहुत मुश्किल कार्य था। क्या हुआ, लगे हाथ पत्नी ने यह भी कह दिया, अब पत्नी ने धमकी भी दे दी। क्या दी कि रुपए का प्रबंध वे ना कर पाए तो वह अपने भाई के घर से मंगवा लेंगी। तो अब इन्होंने लाला झाऊलाल की जो बीबी थी उन्होंने ये बोला कि अगर आप पैसे का प्रबंध ना कर पाए तो मैं अपने भाई यानी अपने मायके के घर, मायके से जो है वो पैसे मंगवा लूंगी। अब ये बात तो लाला जी के आन पर आ गई कि अगर मैंने नहीं दिया तो ये अपने मायके से मनाए, मंगाएगी और ये मेरी बेइज्जती का सवाल हो जाएगा। तो क्या हुआ, लाला के स्वाभिमान पर चोट लगी। कैसे भाई मंगा लेगी, मैं करूंगा इंतजाम, भाई रहती तुम यहाँ हो, मंगाओगी मायके से पैसा, तो ये स्वाभिमान पे चोट थी। उन्होंने पत्नी से कहा कि वह अपने भाई से भीख नहीं मांगेगी, मतलब तुम अपने भाई से जाकर पैसे नहीं मांगोगी, वे स्वयं ही इन पैसों का प्रबंध कर कर उसे एक सप्ताह में दे देंगे। तो अब उन्होंने क्या बोला कि ठीक है, तुम मुझे एक सप्ताह का वक्त दो, मैं तुम्हें ये तुम्हारे ढाई सौ रुपयों का प्रबंध करके दे दूंगा। उनकी पत्नी ने कहा कि सात दिन इसी जन्म में या अगले। अब पत्नी गुस्से में आ गई, तो उसने कहा कि ये सात दिन इसी जन्म में आएंगे या अगले जन्म में, मतलब तुम दोगे भी या बातें ही बना रहे हो। तो उन्होंने बोला इसी जन्म में आने चाहिए, ऐसा ना हो अगले जन्म में आए। अर्थात वो गुस्से में आ गई थी कि अभी इसी समय हमको जो है तुम करना, एक हफ्ते का मतलब सिर्फ सात दिन, यानी कि अभी करना। लाला जी ने इसी सप्ताह के अंत तक पैसे देने का वचन दे दिया। अब जब बीवी गुस्सा हो गई तो उन्होंने वचन दे दिया कि नहीं, मैं इसी सप्ताह के अंत तक तुम्हें पैसे लाकर दे दूंगा। इस घटना के सात में से चार दिन बीत जाने पर भी रुपयों का प्रबंध ना हो सका। तो जो सात दिन दिए गए थे उसमें चार दिन बीत गए, तब तक भी किसी भी तरह का मतलब रुपए का एक रुपए का भी प्रबंध नहीं हो पाया था। पत्नी के सामने प्रतिष्ठा का प्रश्न था। अब पत्नी के सामने भी इज्जत का सवाल था, भाई उसने मांगा है तो देना पड़ेगा। तो लाला जी बड़ा परेशान हो रहे थे। यदि वे पत्नी को दिया गया वचन पूरा ना कर पाए तो उनकी नजरों में गिर जाने का डर था। अगर वो ना पूरा कर पाते तो वो बीबी की नजरों में गिर जाते।
आखिर पांचवें दिन उन्होंने यह बात अपने मित्र पंडित बिलबासी मिश्र को बता दी। पांचवें दिन, अब चौथे दिन तक तो भैया हुआ, लेकिन उन्होंने पांचवें दिन जाकर अपने मित्र जो थे उनके पंडित बिलबासी जी को बता दी कि भाई ऐसी ऐसी बात हुई है। संयोग से वे उस समय खाली हाथ थे। संयोग से कौन खाली हाथ था? पंडित जी। पंडित जी खाली हाथ थे, उनके पास कोई पैसा नहीं था। अगर पैसा होता तो भाई वो अपने मित्र की मदद भी कर देते, तो मगर उनके पास भी पैसा नहीं था। पर किसी ना किसी तरह से रुपयों का प्रबंध करने की बात कहकर चले गए। अब क्या हुआ, किसी ना किसी तरह से उन्होंने क्या बोला कि हम रुपयों का प्रबंध कर देंगे, आप परेशान मत होइए, ये उन्होंने बोला और कहकर वो चले गए। अब क्या, आज उस घटना का सातवां और पत्नी के किए गए वादे का अंतिम दिन था। यानी कि अब करते करते कौन सा दिन आ गया, सातवां दिन आ गया, जिस दिन उन्हें पत्नी को पैसे देने का वादा किया था। अब आज के दिन तो पैसा देना ही था। लाला जी परेशान, क्योंकि पैसे तो हाथ में थे ही नहीं, पत्नी को देते क्या, अब वादा कर चुके थे, पैसे भी नहीं है, तो परेशान हाल थे। फिर परेशान झाऊलाल को कुछ ना सूझ रहा था, क्योंकि बिलबासी मिश्र भी पैसे लेकर नहीं आए थे। अब उन्हें भी कुछ नहीं सूझ रहा था, वो सोचे थे बिलबासी जो है पंडित जी जो है वो पैसा लेके आएंगे, वो भी नहीं आए थे, बड़ा परेशान हाल थे। चिंता मगन लाला जी छत पर टहल रहे थे। उन्होंने अपने नौकर को पानी लाने के लिए आवाज लगाई। वो छत पर टहल रहे थे, बहुत परेशान थे, तो उन्होंने नौकर को आवाज लगाई कि मुझे पानी ला कर दो। नौकर के घर में ना होने से उनकी पत्नी उस बेढंगे से लोटे में पानी लेकर आई जिसे वे देखना भी नहीं चाहते थे। तो अब नौकर घर में नहीं था तो बीबी पानी लेकर आई, और पानी किसमें लेकर आई, एक बड़ा सा बेढंगा था, भाई लोटा कैसा होता है, गोल होता है, वो चिटका पिटका सा एक लोटा सा था, वो ले आई, जिसे लाला जी बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे। वो मतलब मारे गुस्से के उसमें पानी ले आई थी कि लो भाई तुमको नहीं पसंद, तुम इसी में पियोगे। अब वो कुछ कह सकते नहीं थे, क्यों? क्योंकि भाई बीबी को अगर कुछ कहते तो वो पैसे की बात निकल के आ जाती, जो उनके पास अभी थे नहीं। तो इसलिए लाला जी ने इस समय पत्नी से इस बारे में कुछ ना कहना ही उचित समझा। क्यों? अगर वो बेढंगे लोटे के बारे में कुछ भी बोलते तो अच्छी खासी बहस शुरू हो जाती, पैसे की बात निकलती और पैसा था नहीं। लाला जी ने पानी भरा लोटा लिया और छत की मुंडेर के किनारे खड़े होकर पानी पीने लगे। मुंडेर मतलब होता है जो वॉल होती है ना, तो एकदम अब पहले वॉल नहीं होती थी, मतलब छत के ऊपर जो है वो जो है ऐसे करके ऊंची दीवारें नहीं बनाई जाती थी। मुंडेर मतलब छत खत्म हुई और एकदम किनारे जाके खड़े हो गए, एकदम जैसे किनारे ये छत है, ये छत आई और छत के किनारे खड़े होके जो है वो पीने लगते थे, ऐसे करके छत के किनारे खड़े होकर पी रहे थे पानी। अब क्या, पानी उन्होंने पीना शुरू कर दिया। अचानक उनके हाथ से लोटा छूट गया और गली में किसी दुकान पर खड़े एक अंग्रेज के पैर पर जा गिरा।
अचानक उनके हाथ से लोटा टूट छूटा और वो लुढ़कता हुआ नीचे एक दुकान में एक अंग्रेज खड़ा था, जाके उसके ऊपर गिरा, यानी कि उसके पैर पे जाके गिरा, जिससे उसके पैर का अंगूठा चोटिल हो गया, यानी कि अंग्रेज के पैर के अंगूठे में चोट आ गई। अचानक गली में शोर उठा, आगे आगे अंग्रेज, पीछे पीछे भीड़ लाला जी के आंगन में घुसने लगी। अब क्या हुआ, बहुत ज्यादा शोर हो गया, भाई अंग्रेज को लग गई थी चोट, तो अब बहुत ज्यादा शोर हो गया गली में। अब क्या हुआ, आगे आगे अंग्रेज और पीछे पीछे जो है वो सारी भीड़ चल पड़ी चल पड़ी। वह अंग्रेज लगातार गालियां दिए जा रहा था, मतलब खूब गाली दिए जा रहा था, उसको तो चोट लगी थी, गुस्सा था, खूब गालियां दिए जा रहा था। वह लोटे के पानी से सिर से पांव तक भीग चुका था, पूरा जो है वो भीग चुका था, वो सिर से लेकर पांव तक। अंग्रेज के मुंह से निकलती गालियां खत्म होने का नाम नहीं ले रही थी, मतलब अंग्रेज के मुंह से जो गालियां निकल रही थी वो खत्म ही नहीं हो रही थी कि वो चुप हो जाए। बोलता जा रहा था, बोलता जा रहा था और खूब गालियां दिए जा रहा था। लाला जी को आज पता चला कि अंग्रेजी में भी गालियों की कमी नहीं है। तो लाला जी आज पहली बार जान पाए कि जो है इतनी गालियां होती हैं अंग्रेजी में। पहले तो हम लोग समझते थे हिंदी में ही होती हैं, मगर वो समझे हाँ भैया अंग्रेजी में भी बहुत गालियां होती हैं। तभी भीड़ को चीरते पंडित बिलबासी मिश्र ने आंगन में कदम रखा। अब क्या था भाई, बिलबासी मिश्र को तो आना ही था उस दिन, तो अब जब वो पहुंचे थे तो उस समय आंगन में बुरी तरीके से भीड़ लगी हुई थी। भीगे अंगूठे को कसकर पकड़े और अविराम गालियां बकते अंग्रेज को देखकर बिलबासी मित्र ने सारी घटना का अनुमान लगा लिया। मतलब वो अंग्रेज भीगा हुआ था, अंगूठा चोटिल था, उसको पकड़े हुआ था और लगातार गालियां बकता जा रहा था। तो ये सारी घटना को देखकर मिश्र जी ने यानी कि पंडित जी ने सारी बात समझ ली कि क्या बात हुई। उन्होंने अंग्रेज को कुर्सी पर आदर से बिठाया और सारी भीड़ को आंगन से बाहर किया। अंग्रेज ने पंडित जी को अपने प्रति सहानुभूति रखता देखकर पूछा, क्या आप इस व्यक्ति को जानते हो? तो अंग्रेज भाई वो आ, मिश्र जी आए, उन्होंने बड़े आदर से उनको बैठाया, तो अंग्रेज को के प्रति जो है वो सहानुभूति दिखा रहे थे पंडित जी। तो पंडित जी से अंग्रेज ने पूछा, क्या आप इस व्यक्ति को जानते हो, मतलब जिसके कारण वो उनका अंगूठा चोटिल होता, अर्थात लाला झाऊलाल जी के बारे में पूछ रहा था कि क्या आप इनको जानते हैं। तो बिलबासी जी ने कहा कि वह इस आदमी को बिल्कुल भी नहीं जानते। उन्होंने झाऊलाल को पहचानने से मना कर दिया कि मैं इस व्यक्ति को नहीं जानता हूं, और ऐसा व्यक्ति जो किसी राह चलते व्यक्ति को घायल करे उसे वे जानना भी नहीं चाहते। तो अब इन्होंने एक तरीके से बुराई शुरू कर दी लाला जी की, क्या कि जो व्यक्ति किसी राह चलते व्यक्ति को घायल करे ऐसे व्यक्ति को तो मैं जानना भी नहीं चाहता, ऐसा तो व्यक्ति बहुत ही बेकार व्यक्ति होता है, मैं नहीं जानता ऐसे व्यक्ति को।
साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि उन्हें यह व्यक्ति पागल लगता है। तो पंडित जी जो है बोलते जा रहे थे और बोल दिया कि यह व्यक्ति पागल है, मुझे तो भाई पागल लगता है, पता नहीं कैसा है, तो पागल हो सकता है। यह सुनकर अंग्रेज ने भी लाला जी को खतरनाक पागल बताया। अब जब पंडित जी ने बताया तो अंग्रेज भी उनकी हाँ में हाँ में, मुझे भी लगता है कि ये पागल ही है। अपने प्रति इस तरह का व्यवहार देखकर लाला जी को बहुत क्रोध आया। अब कोई आपके सामने आपकी बुराई करेगा, आपको पागल बोलेगा तो गुस्सा आएगा, तो वही तो लाला के साथ हुआ। लाला के सामने अंग्रेज और पंडित जो उनके मित्र थे वो दोनों ही मिलकर उनकी बुराई कर रहे थे, उनको पागल बोल रहे थे। तो इन सब कारणों से लाला जी को बहुत तेज गुस्सा आ गया। इस बात से बेखबर बिलबासी ने अंग्रेज को लाला जी के खिलाफ पुलिस में रिपोर्ट करने की सलाह भी दे दी। अब क्या, ये अब गुस्सा आ रहा है लाला जी को, इस बात से बेखबर थे पंडित जी, क्योंकि पंडित जी तो अंग्रेज के साथ लगे थे और लाला जी अलग खड़े हुए थे। तो अब इन सब के बीच में पंडित जी ने बोला किससे, अंग्रेज से, कि आप तो पुलिस में रिपोर्ट कर दो इस आदमी के लिए कि उसने आपको चोट पहुंचाई है। तो पुलिस रिपोर्ट की बात पर सहमत अंग्रेज बिलबासी से पुलिस स्टेशन का रास्ता पूछने लगा कि हाँ हाँ, इस बात से जो है अंग्रेज सहमत हो गया कि ठीक है चलो हम इसकी रिपोर्ट करा देते हैं। तो अब वो इस एरिया में नया था, घूमने आया था, तो उसने बताया कि अच्छा बताइए भाई पुलिस स्टेशन है कहाँ, मैं जाऊं तब तो रिपोर्ट लिखाऊं। तो वो रास्ता पूछने लगा। बिलबासी जी ने कहा कि पहले आप उस लेटे लोटे को खरीद लें, फिर आपके साथ पुलिस स्टेशन चलते हैं। तो बिलबासी ने कहा आपको जिस लोटे से चोट लगी है ना, आप ये लोटा खरीद लो, फिर हम दोनों जो है पुलिस स्टेशन चलते हैं। अब अचंभित अंग्रेज कि भाई ये लोटा, ये भी टूटा फूटा लोटा जिसने मुझे चोट लगाई, मैं उसको भला क्यों खरीदूं? तो वो भी परेशान। क्या कहते हैं, बिलबासी द्वारा लोटे खरीदे जाने की बात सुनकर अंग्रेज को ऐसा पुराना बेढंगा लोटा खरीदने का कारण जानना चाहा। अब उन्होंने कारण जानना चाहा कि आखिर मैं इसको क्यों खरीदूं। तो बिलबासी जी ने बताया यह कोई साधारण लोटा नहीं है बल्कि ऐतिहासिक लोटा है। तो अब यहाँ पर पंडित जी ने कहानी गढ़नी शुरू करी, क्योंकि भैया इन्हें तो पैसे का इंतजाम करना था और अंग्रेज को अब इन्होंने उल्लू बनाना शुरू किया। क्या उन्होंने उस बेढंगे बेकार टूटे फूटे से लोटे को क्या बताया कि ये ऐतिहासिक लोटा है, यानी कि इसका इतिहास से संबंध है। तो कैसे संबंध है? अंग्रेज की उत्सुकता देखकर बिलबासी जी ने इस लोटे के बारे में बताया। अब अंग्रेज उत्सुक हो गया कि भाई ऐसी क्या बात है भैया इसमें जो ये ऐतिहासिक है। तो अब यहाँ पर बिलबासी जी ने इसकी कहानी बतानी शुरू करी कि आखिर ये क्यों है। क्या एक बार 16वीं शताब्दी में हुमायूं शेर शाह को पराजित होकर, यानी हुमायूं जो है वो शेर शाह से पराजित होकर सिंध के रेगिस्तान में मारा मारा फिर रहा था। किसने पराजित किया? शेर शाह ने हुमायूं को पराजित किया और हुमायूं कहाँ फिर रहे थे? रेगिस्तान में मारे मारे फिर रहे थे।
उस समय प्यास से इनकी जान निकल रही थी। किसको? हुमायूं को बहुत तेज प्यास लगी थी और उनकी जान निकल रही थी। तभी एक ब्राह्मण ने हुमायूं को अपने लोटे से पानी पिलाकर उनकी जान बचाई। तो तब एक ब्राह्मण लोटा लेकर आया और उस लोटे से पानी पिलाकर जो है उसकी जान बचाई गई। किसकी? हुमायूं की जान बची। यह बात आई गई हो गई, मतलब इस बात को हर कोई पानी पिलाया हो गया, ये बात पुरानी हो गई। किंतु जब अकबर सम्राट बना तो उसने उस ब्राह्मण को खोज निकलवाया। क्या हुआ? अकबर जब जो है बादशाह बना तो उसने उस ब्राह्मण को खोज निकाला जिसने हुमायूं को पानी पिलाया था जब वो हुमायूं प्यास से तड़प रहे थे, और उस लोटे को दस सोने के लोटे के बदले खरीद लिया। अब क्या किया अकबर ने, वो akbari lota जो है वो किसको दे दिया? जो लोटा जो जिससे पिलाया था ब्राह्मण ने पानी, वो अकबर ने अपने पास रख लिया और उसके बदले में दस सोने के लोटे जो हैं उस ब्राह्मण को दे दिए। अकबर को वह लोटा लोटा बहुत प्रिय था। वो लोटा जो उसने खरीदा था वो उनको बहुत प्रिय था। वह सदैव उस लोटे को अपने पास रखता था और उसी से वजू करता था। मतलब जो हाथ पैर धोने का काम जो भी होता है वो उसी से करते थे। इसी कारण उसका नाम akbari lota पड़ा। तो वो लोटा जो अकबर को बहुत प्रिय था वो क्या पड़ गया, उसका नाम akbari lota. यह लोटा कुछ समय तक म्यूजियम में रखा था। वहां से चोरी हो जाने के कारण अब वहां इसका मॉडल रखा है। मतलब अकबर का था तो ये बहुत समय तक म्यूजियम में रखा रहा, फिर वहां से चोरी हो गया है, चोरी हो गया तब उसकी जगह कुछ तो रखना था, तो वहां पर उसका एक मॉडल रख दिया गया, मतलब कोई ऐसी झूठा मूठा बनाकर रख दिया गया। आज भी म्यूजियम वालों को पता चल जाए तो वो इसे मुंह मांगी कीमत देकर खरीद लेंगे। अगर म्यूजियम वालों को ये चीज पता चल जाए कि ये akbari lota है तो म्यूजियम वाले यहाँ आएंगे और ये जितनी कीमत मांगेंगे लाला जी उनको उतनी कीमत देंगे और ये लोटा लेकर चले जाएंगे। इतना पुराना लोटा होने की बात सुनकर अंग्रेज को लालच आ गया। अब इतना पुराना लोटा है तो ये सुनकर अंग्रेज को भी लालच आ गया। क्या बोला? वह नीचे दुकान पर पुरानी और ऐतिहासिक वस्तु देख रहा था। जब ये लोटा उसके पैर पर आकर गिरा था तो उस समय वो पुरानी और ऐतिहासिक वस्तु ही देख रहा था दुकान पे, मतलब वो एक ऐतिहासिक वस्तु खरीदना चाहता था और वही देख रहा था, तभी इसके पैर पे आके लोटा गिर गया। दोनों ने ही लोटा खरीदने की इच्छा व्यक्त करी। किसने? कि लाला वो अंग्रेज बोला कि मैं भी खरीदता हूं और पंडित जी बोले कि अच्छा मैं भी खरीद लेता हूं। लाला झाऊ लाल ने बेचने की बात सुनकर बिलबासी जी ने पचास रुपए देने चाहे।
तो क्या है, जब लाला जी ने बात सुनी तो बिलबासी बोले कि अच्छा भाई पचास रुपए लो और ये लोटा मुझे दे दो। पर अंग्रेज ने एक सौ कहे। अंग्रेज ने कितने बोले, मैं एक सौ दूंगा। पंडित जी ने पचास बोले और फिर अंग्रेज ने क्या बोला, मैं एक सौ रुपए दूंगा। डेढ़ सौ, ढाई सौ, पांच सौ, पांच सौ की बोली लगाते हुए अंत में अंग्रेज ने उस लोटे को खरीद लिया। मतलब बोली लगती गई और पांच सौ रुपए में अंत में आके वो बेढंगा सा लोटा अंग्रेज ने खरीद लिया। अंग्रेज की खुशी का ठिकाना ना था, वो बहुत खुश था कि उसने एक ऐतिहासिक चीज खरीद ली है, क्योंकि वह अब अपने पड़ोसी को भी भारत से खरीदी गई वस्तुएं दिखा सकता था। तो अंग्रेज का एक पड़ोसी था वहां इंग्लैंड में, एक उसका पड़ोसी था जो भारत से ऐतिहासिक चीजें खरीद के लेके जाता था और इसको बड़ा दिखाता था। तो बोला कि अब मैं भी जाके वहां दिखाऊंगा कि मेरे पास भी एक ऐतिहासिक वस्तु है। अंग्रेज ने बताया पिछले वर्ष उसके एक मित्र ने यहाँ से जहांगीरी अंडा खरीदा था। अब जहांगीरी अंडा कोई उसको भी किसी ने बेवकूफ बनाया होगा, जहांगीरी अंडा होता है, तो जहांगीरी अंडा खरीदा था और बात बात पर उसका घमंड करता था। मतलब वो उसको दिखाता था कि भैया ये जहांगीरी अंडा है और उसको बड़ा घमंड आता था कि भाई मेरे पास तो तुमसे ज्यादा अच्छी चीज है। बिलबासी जी की उत्सुकता देखकर उसने बताया अब जहांगीरी अंडा है क्या। अब बिलबासी जी भी जागृत हुए कि भाई ये जहांगीरी अंडा क्या होता है। तो अब उसने बताना शुरू किया अंग्रेज ने कि ये जहांगीरी अंडा है क्या, उसकी कहानी उसने बतानी शुरू। क्या हुआ, जब नूरजहां ने जहांगीर का एक कबूतर उड़ा दिया, भाई दोनों साथ में थे, तो एक बार नूरजहां ने जहांगीर के कबूतर को उड़ा दिया। तो जहांगीर ने उनसे पूछा कबूतर कैसे उड़ा। जहांगीर ने जो नूरजहां से पूछा ये कबूतर कैसे उड़ा, तो उसके बदले में नूरजहां ने फिर एक कबूतर उड़ा दिया कि ये ऐसे उड़ा। कहते हैं ना जैसे एक गिलास टूटा तो आपसे पूछा कैसे टूटा, उसके बदले में दूसरा एक और गिलास तोड़ दो, तो वही चीज उन्होंने एक कबूतर उड़ाया तो भाई जहांगीर ने पूछा कैसे उड़ाया, तो उन्होंने फिर एक कबूतर उड़ा दिया कि हाँ ये ऐसे उड़ा। तो नूरजहां ने दूसरा कबूतर उड़ाकर उनसे कहा ऐसे। नूरजहां की यह अदा जहांगीर के दिल को छू गई, क्योंकि जहांगीर तो नूरजहां को बहुत प्यार करते थे, तो ये बात जो है उनको बहुत भा गई। उनका और नूरजहां का प्रेम कबूतर प्रेम कबूतर ने ही कराया, मतलब उन दोनों का प्यार जो है वो कबूतर से ही के कारण शुरू हुआ। उसी कबूतर का एक अंडा संभाल कर जहांगीर ने बिल्लौरी यानी कि कांच के एक मर्तबान में रख दिया, उसी कबूतर का अंडा हांडी में रख दिया। तो बाद में जहांगीरी अंडे के नाम से प्रसिद्ध हुआ, मतलब बाद में जाकर वो अंडा किस नाम से प्रसिद्ध हुआ, जहांगीरी अंडे के नाम से। अब बताइए एक अंडा संभाल के रख दोगे तो इतना पुराना अंडा क्या सलामत रहेगा? कभी नहीं सलामत रह सकता है। तो उसको भी, उस अंग्रेज को भी किसी ने उल्लू ही बनाया था, बेवकूफ बना के वो अंडा उसको खूब महंगे में बेच दिया और कहा कि वो जहांगीरी अंडा है।
अब अंग्रेज खुश था क्योंकि उसका akbari lota उसके पड़ोसी मेजर डगलस की जहांगीरी अंडे से एक पुश्त पुराना था। अब महा जो जहांगीर के पास, उसके पड़ोसी के पास जो अंडा था वो जहांगीर का था। अब जहांगीर क्या था, वो अकबर का बेटा था। अब उसके पास, अंग्रेज के पास कहाँ आया था, अकबर अकबर का लोटा। अब उस वो इसलिए खुश था क्योंकि उसके पड़ोसी से ज्यादा एक पुश्त पुराना यानी बाप का लोटा उसके पास था और जहांगीरी यानी बेटे का अंडा जो है वो उसके पास था बनाया हुआ। तो वो बड़ा खुश था कि मेरे पास उससे ज्यादा पुरानी चीज आ गई है। बिलबासी जी ने झाऊ लाल को रुपए संभाल कर रखने को दिए। लाला जी ने पूछा, पंडित जी रुपयों का प्रबंध कैसे हुआ था? अब यहां से बोलचाल हुई और जो है पैसे ले आके अब उन्होंने पूछा भाई कैसे हुए हमको बताइए तो, मगर उन्होंने कुछ नहीं बोला और पैसे दे दिए। उन्होंने कहा कि यह बात उनके सिवा कोई नहीं जानता। उन्होंने क्या बताया, मेरे सिवा ये बात कोई नहीं जानता कि यह प्रबंध कैसे हुआ है, ईश्वर ही जानता है कि यह प्रबंध कैसे हुआ है। अब बोली आपस में अंग्रेज और पंडित जी में लग रही थी, लाला जी को इस बारे में कुछ भी पता नहीं था। वे जल्दी से अपने घर चले गए और लाला झाऊलाल उन्हें धन्यवाद भी नहीं दे पाए। पैसे पकड़ाए और सीधे पंडित जी जाके कहाँ चले गए, अपने घर। अब अपने घर में पंडित जी एक कांड करके आए थे, उसको भी निपटाना था। क्या कांड था? इधर बिलबासी जी भी पैसों का प्रबंध ना कर सके थे। मतलब पंडित जी ने अपने लाला से तो बात कर दी थी कि ठीक है आखिरी दिन तक मैं पैसे ला के दूंगा, मगर वो पैसे का प्रबंध नहीं कर पाए थे। तो उन्होंने क्या किया था, उन्होंने अलमीरा से पैसे निकाले थे। कहाँ से? उन्होंने अपनी पत्नी के गले की जंजीर में लगी ताली निकाली थी। ताली मतलब चाबी। उनकी पत्नी जो है अलमीरा की चाबी, कबर्ड की चाबी अपनी गली की चेन में लटका के रखती थी। तो जब बीबी सो रही थी तो चुपके से चाबी निकाली, निकाल के अलमीरा खोली, उसमें से ढाई सौ रुपए निकाले और वापस ताली उसके गले में डाल दी थी। इतनी उन्होंने चोरी करी थी। क्यों? क्योंकि ढाई सौ रुपए लाला को देने थे और उस दिन तक प्रबंध नहीं हुआ था। अब वो चोरी करके पैसे लेकर लाला के पास गए थे, तब तक ये अंग्रेज वाला कांड इन्होंने वहां पर देख लिया था। तो ये हुआ था। निकाली और अलमारी से ढाई सौ रुपए लेकर लाला झाऊलाल को देने गए थे, मगर वहां पर अंग्रेज वाला सारी चीजें हो गई थी। अब क्या, ये काम उन्होंने पत्नी के सोते समय किया था। उन्होंने शाम को फिर वही काम किया, मतलब फिर से ताली निकाली, ताली मतलब चाबी अपनी बीबी की चेन से निकाली, अलमीरा खोली और पैसे वापस रखे। जो पहले निकाले थे अब उनको क्या करना था, वापस रखना था, तो उस जगह उन्होंने वापस रख दिए। ताली निकालकर रुपए यथा स्थान पर रख दिए। उनकी पत्नी यह बात नहीं जान सकी, मतलब उसको ये सारी चीजों का पता चला ही नहीं। अगली सुबह बिलबासी जी देर तक निश्चिंत होकर सोते रहे। भाई जब कोई गलत काम किया, सब कुछ सही हो गया तो एक निश्चिंता थी और सुबह वो काफी देर तक सोते रहे।
तो ये इस पाठ ने हमको बहुत हंसाया और गुदगुदाया कि किस तरीके से एक पंडित जी ने जो है वो अंग्रेज को बेवकूफ बनाया। साथ में ये भी बताया कि उस अंग्रेज के पड़ोसी को भी किसी ने बेवकूफ बनाया था, ये हम सभी जान गए। हम अपने Previous Video में आपको चैप्टर akbari lota समझा चुके हैं, ये किस तरीके से हास्य व्यंग से भरपूर ये चैप्टर हमने पढ़ा और साथ में ये भी बताया कि वो जो पंडित जी थे उन्होंने किस तरीके से अंग्रेज को बेवकूफ बनाकर वो बेढंगा सा लोटा उन्हें अकबरी लोटा बनाकर खूब महंगे में बेच भी दिया और लाला जी की समस्या का हल भी निकाला। तो ये सारी चीजें हमने इस पहले वाले पार्ट, इस पार्ट में पढ़ी। अब इस पार्ट के प्रश्न उत्तर देखेंगे। तो ये प्रश्न उत्तर हमसे क्या-क्या पूछ रहे हैं, ये पाठ के आधार पर पूछ रहे हैं, उसी आधार पर हम इसके उत्तर देंगे। तो चलिए देखें क्या बोल रहा है ये प्रश्न। तो प्रश्न पहला है, लाला ने लोटा ले लिया, बोले कुछ नहीं, अपनी पत्नी का अदब मानते थे। लाला झाऊ झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया। आपके विचार से वे चुप क्यों रहे, अपने विचार रखिए। तो ये तो हमने चैप्टर में ही बताया था भाई, अगर उस समय वो कुछ बोलते तो वो पैसे वाली बात निकल आती। तो ये वहीं पर आपको कि उन्होंने चुपचाप वो लोटा ले लिया और कुछ भी नहीं बोला, तो उसका क्या कारण था ये बताना। लाला झाऊलाल को बेढंगा लोटा बिल्कुल पसंद नहीं था, फिर भी उन्होंने चुपचाप लोटा ले लिया क्योंकि वे अपनी पत्नी का अदब मानते थे, मतलब उसकी इज्जत करते थे। दूसरा, वे पत्नी के तेज तर्रार स्वभाव से भी अवगत थे, जिसके सामने वे कमजोर पड़ जाते थे। पत्नी बहुत तेज तर्रार थी तो वो कुछ नहीं बोलते थे उनके सामने कि भाई एक बोलेंगे तो फिर बहुत ज्यादा सुनना पड़ेगा, इसलिए चुपचाप ले। उन्होंने सोचा अभी तो लोटे में पानी मिला है, यदि चू या कर दी तो कहीं बाल्टी में भोजन ना करना पड़ जाए। मतलब कि अगर मैंने इस लोटे के बारे में कुछ भी बोला कि तुम इस लोटे में पानी लेकर क्यों आई हो, किस लिए आई हो, क्या है, तो ऐसा ना हो कि कहीं बीबी मुझे बाल्टी में भोजन परोस दे और बोले कि खाओ, तो इस चीज से वो डर गए। अर्थात इससे भी बुरी स्थिति का सामना करना पड़ेगा, यानी कि जो बुरी स्थिति उनके सामने आई थी इससे भी बुरी स्थिति आ सकती थी अगर उन्होंने कुछ और बोला होता। लाला झाऊलाल जी ने फौरन दो और दो जोड़कर स्थिति को समझ लिया। आपके विचार में लाला झाऊलाल ने कौन-कौन सी बातें समझ ली? तो मतलब तुरंत कौन सी स्थितियां उन्होंने समझ ली थी, हमें ये बताना है। दो और दो जोड़कर स्थिति का समझना अर्थात परिस्थिति को भांप जाना, यानी कि जो परिस्थितियां चल रही हैं उसका अंदाजा तुरंत लगा लेना कि आखिर चल क्या रहा है।
लोटा गिरने पर गली में मचे शोर को सुनकर भीड़ भीड़ आंगन में एकत्र हो गई। मतलब तो लोटा जो है ना गिरा था और तुरंत वो अंग्रेज बहुत तेज गुस्सा आने लगा था। तो क्या हुआ था कि वहां पर बहुत ज्यादा भीड़ उनके आंगन में एकत्र होने लगी थी। एक अंग्रेज को भीगे हुए तथा पैर सहलाते हुए देखकर लाला समझ गए कि स्थिति गंभीर है। मतलब एक अंग्रेज दाखिल हुआ जो ऊपर से लेके नीचे तक भीगा हुआ था और अपने पैर के अंगूठे को जो है वो मल रहा था। तो वो तुरंत ही समझ गए कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ हो गई है, स्थिति गंभीर है, क्योंकि लोटे से अंग्रेज को चोट लगी थी। अब ये झगड़ा करेगा, इसलिए इस समय उनका चुप रहना ही ठीक है। अब वो समझ गए थे कि ये जो अंग्रेज है वो आकर मुझसे झगड़ा करेगा, इसलिए चुपचाप इसकी बात सुनते रहो। तो वो सारी परिस्थितियां उन्होंने देखी, समझी और अंदाजा लगा लिया कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ घटने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेज के सामने बिलबासी जी ने झाऊलाल को पहचानने तक से क्यों इनकार कर दिया? आपके विचार में बिलबासी जी ने ऐसा अजीब व्यवहार क्यों कर रहे हैं, स्पष्ट कीजिए। वो ऐसा उन्होंने ऐसा इसलिए किया कि अगर वो बोलते कि हम पहचान जा पहचानते हैं इस व्यक्ति को, तब वो लोटे वाली कहानी के ऊपर जो है अंग्रेज वो संदेह कर लेता। अब उन्हें तो वो लोटा बेच के पैसा कमाना था, इसलिए उन्होंने लाला जी को पहचानने से ही इनकार कर दिया, क्योंकि अगर वो पहचानेंगे नहीं तो जो अंग्रेज है वो लोटा बहुत आसानी से खरीद लेगा, इसलिए उन्होंने लाला को पहचानने से मना किया था। तो कैसे लिखेंगे? अंग्रेज के सामने बिलबासी जी ने झाऊलाल को पहचानने से इनकार कर दिया था ताकि अंग्रेज का क्रोध शांत हो जाए और अंग्रेज को जरा भी संदेह ना हो। अंग्रेज बहुत कुछ गुस्से में था, अगर बोलता कि मैं जानता हूं तब तो उसका गुस्सा और बढ़ जाता, मगर यहाँ पे पहले गुस्सा शांत करना था, तब अपनी गोटी फिट करनी थी उनको, तो उन्होंने मना किया, गुस्सा शांत हुआ। और अगर वो बोलते तो यहाँ संदेह हो जाता कि ये सबकी मिली मिली जुली भगत है हमको बेवकूफ बनाने की, कि लाला झाऊ ललका आदमी है। वह अपनी योजना भी पूरी करना चाहते थे जिससे पैसों की व्यवस्था हो सके। तो बिलबासी जी यहाँ योजना पूरी करना चाहते थे जिससे उनको पैसा मिल सके। बिलबासी जी ने रुपयों का प्रबंध कहाँ से किया था, लिखिए। मतलब बिलबासी जी रुपयों का प्रबंध कहाँ से करके लेके आए थे अपनी बीवी की उससे, तो वो लिखेंगे। बिलबासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपने ही घर से अपनी पत्नी के संदूक से चोरी किया था। मतलब वो जो उनकी बीवी गले में पहनती थी जंजीर, उसमें ताली रहती, ताली मतलब चाबी रहती थी, उसको निकाला था, खोल के उसमें से पैसे निकाले थे और उसको लेकर आए थे लाला जी को देने के लिए। जब वो देने के लिए यहाँ आए ही रहे आए ही थे तो तभी देखा कि घर में जो है इतना बड़ा बवाल मचा हुआ है, एक अंग्रेज अंगूठा पकड़े बैठा है और इतनी सारी भीड़ उनके आंगन में इकट्ठा है। तो ये कांड तब हुआ था। तो उन्होंने पैसे का प्रबंध कहाँ से किया था? अपने ही घर में अपनी ही बीबी के संदूक से उन रुपयों को चुराया था।
आपके विचार से अंग्रेज ने यह पुराना लोटा क्यों खरीद लिया? आपस में चर्चा करके वास्तविक कारण की खोज कीजिए। तो क्या है, भारतीय सभ्यता और संस्कृति बहुत पुरानी है, ठीक है, तो उसकी जो चीजें पुरानी मिलती हैं वो बहुत बहुमूल्य होती हैं और कीमती, मतलब इतनी ज्यादा कीमती होती कहीं आप उसका रेट भी नहीं पता कर सकते हो कि कितनी होंगी। तो इस कारण से जो है अंग्रेज को लगा अरे इतना इतना पुराना लोटा हमें इतनी आसानी से मिल रहा है, तो उसने तुरंत खरीद लिया। तो यहाँ क्या दिया है, भारतीय संस्कृत सभ्यता, संस्कृति, कला और ऐतिहासिक वस्तुओं में हमेशा से ही विदेशियों को आकर्षित किया है। क्यों? क्योंकि ये बहुत पुरानी रही है, इसलिए अंग्रेज हमेशा इसकी तरफ आकर्षित हुए। अंग्रेज को भी पुरानी ऐतिहासिक चीजें इकट्ठा करने का शौक था, यानी जो अंग्रेज आया था जिसको पैर में चोट लगी थी ना, उसको भी पुरानी चीजें इकट्ठा करने का शौक था, क्योंकि जिस समय उसके ऊपर लोटा गिरा था वो नीचे दुकान में ऐतिहासिक चीजें ही खोज रहा था। जब लाला जी के हाथ से लोटा छूट के नीचे गिरा था तो उस समय वो दुकान में ऐतिहासिक चीजें ही खोज रहा था। ऐसा इसलिए कह सकते हैं क्योंकि दुकान में से पुरानी पीतल की मूर्तियां खरीद रहा था उस समय नीचे। अंग्रेज ने बिलबासी के कहने पर लोटा akbari lota समझकर 500 रुपए में खरीद लिया था। बिलबासी के कहने पर उसे अंग्रेज उसने समझा कि वो पुराना बेढंगा लोटा akbari lota है और 500 रुपए में उसको खरीद लिया था। नेक्स्ट, इस भेद को मेरे सिवा मेरा ईश्वर ही जानता है, आप उसी से पूछ लीजिए, मैं नहीं बताऊंगा। बिलबासी जी ने यह बात किससे और क्यों कही, लिखिए। तो किससे कही थी? जब लाला जी को उसने पैसे लाके दिए थे तब उन्होंने पूछा था ना पैसे का प्रबंध कहाँ हुआ, तो तब उन्होंने ये चीज जवाब दी थी कि ये कैसे हुआ ये मैं ही और मेरे ईश्वर जानते हैं, आप उन्हीं से पूछ लीजिएगा। तो कैसे बिलबासी जी ने ये बात लाला झाऊलाल से कही क्योंकि बिलबासी जी ने रुपयों का प्रबंध अपने ही घर से अपनी पत्नी के संदूक से चोरी करके किया था। इस रहस्य को वो झाऊलाल के सामने खोलना नहीं चाहते थे। उन दूसरे उन्हें घर पहुंचकर उन रुपयों को भी यथास्थान पर रखना था। तो वो अब ये सब चीजें नहीं बता सकते थे कि ये हमने अपने ही घर से, भाई पंडित होते हुए अपने घर से क्यों चोरी करेंगे, तो ये इसलिए उनको नहीं बताना चाहते थे। उस दिन रात्रि में बिलबासी जी को देर तक नींद नहीं आई। समस्या झाऊलाल की थी और नींद बिलबासी की उड़ी, तो क्यों, लिखिए। जिस समय उन पैसे का इंतजाम के लिए बोला था और पैसे का इंतजाम नहीं हो पाए थे तो बिलबासी जी को सारी रात नींद नहीं आई थी बहुत देर तक, तो ये क्यों कारण था। झाऊलाल की सहायता के लिए बिलबासी जी ने अपनी पत्नी के संदूक से पैसे चोरी किए थे। अब उन्होंने चोरी तो कर लिए थे मगर उनको नींद नहीं, भाई जब हम कोई गलत काम करते हैं तो हमें नींद कैसे आ सकती है। तो वही काम किसके साथ हुआ, झाऊलाल जी के साथ हुआ। उन्होंने चोरी तो कर लिया मगर उन्हें नींद बिल्कुल भी नहीं आ रही थी, वो बहुत ज्यादा परेशान थे।
अब वे अपनी पत्नी के सोने की प्रतीक्षा में थे ताकि वह पैसे चुपचाप संदूक में रख दें। इस प्रकार समस्या झाऊलाल की थी और नींद जो है वो बिलबासी की उड़ी हुई थी। अब पैसे उन्हें वापस रखने थे, इंतजार कर रहे थे कि बीबी सोए तो हम भाई रखें। तो वो चिंता, वो घबराहट कि ऐसा ना हो कि मैं रख रहा हूं तो वो वापस पत्नी जाग जाए, तो वो जो डर था वो उनके अंदर बैठा हुआ था। तो जब उन्होंने रख दिया तब कहीं जाकर वो निश्चिंत होकर सो चुके थे। तो समस्या किसकी थी? झाऊलाल की, और नींद किसकी उड़ी? बिलबासी जी की। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? लेकिन मुझे इसी जिंदगी में चाहिए, अजी इसी हफ्ते में ले लेना। सप्ताह में से उनका तात्पर्य सात दिन से है या सात वर्ष से। झाऊलाल उनकी पत्नी के बीच इस बातचीत से क्या से क्या पता चलता है, लिखिए। अब उनके बीच बातचीत तो जब उन्होंने बोला था पत्नी ने कि मुझे ढाई सौ रुपए चाहिए, तो उन्होंने बोला था ना कि एक हफ्ते में दे दूंगा, तो उन्होंने बोला एक हफ्ता मतलब इसी जन्म में, ऐसा ना हो कि अगले जन्म। तो वही चीज उन्होंने बोला, तो तात्पर्य सात दिन है या सात वर्ष, यानी कि सात दिन में ही दोगे या सात वर्ष में दोगे। तो इससे क्या तात्पर्य था? झाऊलाल और उनकी पत्नी के बीच इस बातचीत में से निम्नलिखित बातें पता चलती हैं। क्या? झाऊलाल की पत्नी को अपने पति झाऊलाल के वादे पर भरोसा नहीं था, मतलब वो बिल्कुल भी विश्वास नहीं करती थी झाऊलाल के ऊपर। उनकी पत्नी ने पहले भी कुछ मांगा होगा, परंतु उन्होंने हाँ करने के बाद भी लाकर नहीं दिया होगा। यानी कि बीवी जब पहले भी कुछ मांगी होगी तो नहीं लाके दिया होगा, तो इस बार उन्होंने इस इस तरीके से बोला। तीसरा कारण, झाऊलाल बहुत ही कंजूस प्रवृत्ति के हो सकते हैं कि झाऊलाल जो है पैसे बहुत बचा के रखते हो, इसलिए वो जो है ऐसा बोल रही हूँ। फिर वह अपनी तर्क शक्ति से लाला जी को निरुत्तर कर दिया करती थी। मतलब उनकी तर्क शक्ति, भाई वो तेज तो थी, तेज तर्रार थी, तो अपनी जो शक्ति, बोलने की शक्ति होती थी वो लाला जी को एकदम निरुत्तर कर देती थी। मतलब उसके बाद लाला जी के पास बोलने के लिए शब्द नहीं बचते थे। तो ये आपके चार कारण हो सकते हैं जिसकी वजह से बीवी ने बोला हो कि सात दिन मतलब इसी सप्ताह, ना कि सात वर्ष। नेक्स्ट, क्या होता यदि अंग्रेज लोटा ना खरीदता? अब सिचुएशन दी, अगर लोटा ना खरीदता तो कहां से होता? भाई पैसे तो लाए थे पंडित जी, तो अब वो क्या परिस्थिति होती? यदि अंग्रेज लोटा नहीं खरीदता तो बिलबासी जी को अपनी पत्नी से चुराए हुए रुपए लाला झाऊलाल को देने पड़ते, अन्यथा झाऊलाल अपनी पत्नी को पैसे नहीं दे पाते और पत्नी पत्नी के सामने बेइज्जत होते। तो भाई पैसे तो बिलबासी जी ले ही आए थे, बिलबासी जी लेकर ही आए थे, मगर यहाँ पर अब अंग्रेज वाला कांड हुआ था तो उन्होंने बेच के पैसे कमा लिए थे। लेकिन अब परिस्थिति क्या हो गई थी कि अगर नहीं हो, नहीं खरीदता तब तो भाई पैसे चुरा लिए थे, वही पैसे झाऊलाल को देने पड़ते और अगर जो क्या कहते हैं, नहीं तो उनकी बीवी जो है उनको बहुत बेइज्जती करती झाऊलाल की। तो ये चीजें आप यहाँ पर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होता यदि अंग्रेज पुलिस को बुला लेता? अगर पुलिस, वो अंग्रेज सीधे आंगन में चढ़ के ना, आपको सिचुएशंस दी जा रही हैं, आप क्या किस तरीके से करते हैं। यदि अंग्रेज पुलिस को बुला लेता तो संभवतः लाला झाऊलाल को गिरफ्तार कर लिया जाता और उन्हें जुर्माना देना पड़ता। कि अगर वो घर पे ना आने की बजाय सीधे पुलिस स्टेशन चला जाता तो ये उस परिस्थिति में झाऊलाल जी जो हैं वो गिरफ्तार कर लिए जाते और उन्हें जुर्माने के तौर पे और पैसे देने, तो पहले ही उनको बीवी को पैसे देने थे, फिर उन्हें जुर्माने के तौर पर भी पैसे देने पड़ जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या होता यदि जब बिलबासी अपनी पत्नी के गले से चाबी निकाल रहे थे तभी उनकी पत्नी जाग जाती? तो आपके सामने परिस्थितियां रखी जा रही हैं, अब आपको सोच के देनी है चीज। हम तो सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं, अब आप कितनी अपनी तर्क क्षमता से वहां पर उत्तर दे सकते हैं, ये बात है। ये आपके पास सामने तीसरी परिस्थिति रखी गई है, ठीक है। अंग्रेज लोटा नहीं खरीद पाता या ये चाहिए पुलिस के पास चला जाता। अब क्या होता कि अगर चाबी निकाल रहे होते और पत्नी जाग जाती, उस सिचुएशन में क्या होता? गले से चाबी निकालते समय यदि बिलबासी जी की पत्नी जाग जाती, चोरी जैसा घिनौना काम करने पर उन्हें अपनी पत्नी के समक्ष शर्मिंदा होना पड़ता और हो सकता है कि दोनों का झगड़ा भी हो सकता। हो सकता है कि झगड़ा होता ही, भाई चोरी कर रहे थे तो झगड़ा होता ही होता। तो यहाँ पे चोरी जैसा घिनौना काम करने के लिए शर्मिंदा होना पड़ता और दोनों में झगड़े की भी पूरी पूरी गारंटी थी कि झगड़ा हो ही जाता। अब हम आते हैं, आ गए अपने लास्ट क्वेश्चन। क्या दिया है? बिलबासी जी ने जिस तरीके से रुपयों का प्रबंध किया वह सही था या गलत? अब बिलबासी जी ने जो प्रबंध किया पैसों का वो सही तरीका था या गलत? अब आपको अपनी तर्क क्षमता के आधार पर देना है कि आप क्या सोचते हैं, उस तरीके से देना है। जैसे बिलबासी जी ने जिस तरीके से रुपयों का प्रबंध किया वह गलत था। एक तो पत्नी के रुपए चुराना सही नहीं था, दूसरा अपनी अपनी स्वार्थ सिद्धि के लिए किसी को उल्लू बनाना नहीं चाहिए था। मतलब अपना स्वार्थ करने के लिए उन्होंने अंग्रेज को उल्लू बनाया था ना, तो वो नहीं करना चाहिए था। जब अंग्रेज को ऐतिहासिक वस्तुओं के नाम पर अपने साथ हुए ठगी का पता चलेगा तो उसके मन में का विश्वास टूट जाएगा। जब अंग्रेज को पता चलेगा कि मुझे इसके हिसाब, इस हिसाब से इनको हमको लूटा गया है, तो उनका विश्वास जो है वो भारतीयों पर से उठ जाएगा। ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो इस तरीके से इस पाठ के जो हैं सभी प्रश्न उत्तर मैंने आपको समझाए। पाठ भाई मुझे पढ़ाने में तो बहुत मजा आया, आई होप आपको पढ़ने में बहुत मजा आया होगा। फिर लास्ट में जो क्वेश्चंस आपके सामने पुटअप किए गए कि बताइए ऐसा नहीं होता तो ऐसा कैसे होता, तो वो सिचुएशंस भी आप जरूर जो मैंने लिखाई है उसके अलावा भी कुछ और सोचने की कोशिश करिएगा, शायद कुछ आप और अच्छी सिचुएशंस रख सकें उसमें।
तो बस मेरी कोशिश यही है कि आप अपनी जो है क्षमता के हिसाब से प्रश्नों के उत्तर दीजिए, क्योंकि आप जितनी अपनी क्षमता का इस्तेमाल करेंगे आपकी तर्क शक्ति, बुद्धि शक्ति उतनी ज़्यादा डेवलप होगी और आप हिंदी को उतने अच्छे तरीके से लिख और समझ सकेंगे। तो ये चैप्टर समझने के लिए बहुत बहुत thank you, bye bye.